भागवत की कथा प्रारंभ होती है नैमिषारण्य नामक तीर्थ क्षेत्र से, जहां पर नैमिषारण्य नाम का तीर्थ क्षेत्र एक तरफ 1000 वर्ष में पूर्ण होने वाले दिव्य यज्ञ का आयोजन हुआ है और दूसरी तरफ एक दिव्य, एक भव्य, एक उच्च आसन पर सूत जी महाराज विराजित हैं और 88,000 सौनकादिक ऋषि भगवती पृथ्वी माँ की गोद में बैठे हैं। और वे 88,000 जो ऋषि वृंद हैं वे सूत जी से निवेदन करते हैं। भागवत की कथा यहां से प्रारंभ हो रही है। अब प्रश्न ये उठता है कि नैमिषारण्य क्या है और कहाँ है? इसी पृथ्वी में है या किसी और लोक में है? तो नैमिषारण्य हमारी भारत भूमि में ही है। नैमिषारण्य नाम का एक तीर्थ क्षेत्र है। एक बार की बात है, जब भगवान श्री कृष्ण पृथ्वी लोक को छोड़ के गोलोक धाम के लिए प्रस्थान कर रहे थे, तब विदुर जी इत्यादि भगवान के चरणों को पकड़ के कहते हैं कि हे गोविंद, आप जा रहे हैं और आपके जाने के बाद हम किसके आश्रित होकर के जीवन जिएंगे, किसके सहारे हम जिएंगे? तब भगवान ने कहा कि मैं जा तो रहा हूं, क्योंकि ये प्रकृति का नियम है, जो आता है वो जाता है। इसलिए व्यक्ति को किसी के आने और जाने पे ज़्यादा विचार, सोच या शोक नहीं मनाना चाहिए। हम संसारी लोग हैं, हमारा स्वभाव है, आते हैं तो खुश हो जाते हैं, कोई जाता है तो हम दुखी हो जाते हैं। लेकिन संसार का ये नियम है, जो आएगा वो जाएगा। कोई बहुत जल्दी चला जाता है, कोई देर से जाता है, कोई और देर से जाता है, लेकिन जाना तो सबको पड़ता है। तो भगवान कृष्ण ने कहा कि मेरा भी समय पृथ्वी पे पूर्ण है, इसलिए मैं जा रहा हूं। तो विदुर जी ने कहा आप जा रहे हैं, पर हम आश्रित किसके रहेंगे, किसके सहारे जीवन यापन हम करें? तब भगवान ने कहा कि मैं जा रहा हूं, लेकिन अपना सुदर्शन चक्र छोड़ा और कहा कि जिस पृथ्वी पर मेरा ये सुदर्शन जाकर के गिरेगा और गिर करके अंतर्धान मतलब गायब हो जाएगा, और इस सुदर्शन की जो नेमी है, जो कील है, वो पृथ्वी के भीतर जहां पर धस जाएगी, समा जाएगी, समझना उस स्थान पर मैं नित्य निवास करूंगा। सुदर्शन छोड़ा, एक स्थान ऐसा आया, सुदर्शन गिर के गायब हो गया, नैमी पृथ्वी के भीतर चली गई। नैमी के भीतर जाते ही एक बहुत बड़े वन का वहां पर प्रादुर्भाव हुआ, एक जंगल बन गया और उसी जंगल को, अरण्य को, सारण्य को नाम दिया गया है नैमिषारण्य।
तो नैमिषारण्य नाम का तीर्थ क्षेत्र, जहां पर सूत जी महाराज 88,000 ऋषियों के साथ विराजमान हैं, एक उच्च स्थान पर बैठे हैं। 88,000 सौनकादिक ऋषि भगवती पृथ्वी की गोद में बैठे हैं और हाथ जोड़ के निवेदन करते हैं। अज्ञान ध्वांत विध्वंस कोटि सूर्य समप्रभो सूताख्याहि कथासारम मम कर्ण रसायनम। भगवान, हम अज्ञानी हैं, हम मूर्ख हैं, लेकिन हे प्रभु आपके पास जो ज्ञान है, आपके पास जो तेज है, वो करोड़ों करोड़ों सूर्यों के समान है। इसलिए सूत जी महाराज आख्या ही कुछ कहिए। सूत जी ने कहा क्या कहूं? सौनकादिक ऋषि कहते हैं कथा कहो। तो कथा कैसी? कहा हमें आज की समाज की सामाजिक बातें नहीं सुननी है, हमें कोई मनगढ़ंत कहानी नहीं सुननी है, हमें कोई भूत प्रेतों की कथा नहीं सुननी है, हमें कोई टोने टोटके उपाय इत्यादि नहीं सुनने हैं। तो क्या सुनना है? कहा हमें सुनना है कथा, और उस कथा में भी सारम कथा, और कथा में भी कथा का सार। कहा भैया कैसी कथा सुनोगे? मम कर्ण रसायनम, ऐसी कथा सुना दीजिए जो हमारे कानों को औषधि, हमारे कानों के लिए औषधि बन जाए, हमारे जीवन को तृप्त कर दे, हमारे जीवन की अशांति को समाप्त कर दे, हमारे जीवन में भगवान श्री कृष्ण की कृपा प्राप्त करा दे, ऐसी कथा सुनाइए। और जब निवेदन किया सूत जी महाराज ने, बार बार निवेदन किया सौनकादिक ऋषियों ने सूत जी से, तब सूत जी कह रहे हैं, कालव्याल मुखग्रासो त्रास निर्णास हेतवे श्रीमद्भागवतं शास्त्रम कलौ कीनेन भासितम। कहा कलयुग के प्राणियों के कल्याण के लिए ये जो श्रीमद् भागवत की कथा है, ये कीरेण भाषितम, ये तोते के मुख से निकली है। अब प्रश्न ये उठता है कि तोते ने ये कथा कैसे कह दी? कही तो तोते ने ही है, पर कैसे कह दी? तोता कैसे सामर्थ्यवान हो गया इस भागवत की कथा को कहने का?
कैसे उसमें इतना सामर्थ्य आ गया? शास्त्र तो ये कहते हैं कि यदि किसी विद्वान की परीक्षा लेनी है तो विद्यावताम भागवते परीक्षा, किसी विद्वान की परीक्षा भागवत की कथा पूछ लो उससे, एक श्लोक का अर्थ, उसकी परीक्षा भागवत के एक श्लोक में हो जाती है। तो ऐसी अद्वितीय कथा, ऐसी सार गर्भित कथा एक तोते ने कैसे कह दी, कैसे? उत्तर मिला। एक बार की बात है, हम आप सब जानते हैं, भगवान शंकर मां पार्वती के साथ संसार का भ्रमण करने निकले और अकस्मात पार्वती मैया के मन में ये बात आई कि मुझे तो कथा सुनना है। भगवान शंकर प्रसन्न हुए, क्योंकि भगवान शंकर को दो ही काम प्रिय हैं, या तो कथा सुनना या तो कथा सुनाना। बड़ा प्रिय काम भगवान भोलेनाथ का। जैसे ही पार्वती जी ने कहा कथा सुनना है, प्रसन्न हो गए कि मुझे मेरा प्रिय काम मिल गया। पर बोले देवी जी कथा तो सुना देंगे पर गोपनीय है, किसी से कहना मत। पार्वती कहती यहां मैं और आपके अलावा है कौन, आप तो बस सुनाइए। भोलेनाथ पार्वती मैया को एक गुफा में ले गए, पद्मासन लगा करके बैठे, जगदम्बा सामने विराजित हुई हैं। भगवान महादेव ने कथा कहना प्रारंभ किया। कुछ देर तक तो कथा में बड़ा मन लगा, रस आया, लेकिन थोड़े देर के बाद भगवती जो हैं वो कथा में सो गईं। और हमारे यहाँ भी ये कहावत है कि श्रोता तीन प्रकार के होते हैं। एक होते हैं श्रोता, एक होते हैं सोता और एक होते हैं सरौता। श्रोता कौन? श्रोता वो जो कथा सुनने आते हैं, जो कानों से कथा सुनते हैं, हृदय में रखते हैं और जीवन में उतारते हैं। सोता कौन? कहा सोता वो है जिनको घर में सोने नहीं मिलता। घर में सो रहे तो नाती नातिन छाती पे आके उपद्रव करते हैं, घर में सो रहे तो पत्नी डांटती है, घर में सो रहे तो लड़के बच्चे सोने नहीं देते, तो कहते भैया चलो कथा में चलेंगे, तो सोफे तो डले रहते हैं, या सोफे नहीं है तो पंडाल के किसी खंबे में टिक के हम सो जाएंगे। तो वो हो गए सोता, जो कभी कभी देखने को मिलते हैं, बहुत कम देखने मिलते पर ऐसे भी देखने को मिलते हैं। एक है श्रोता, दूसरे हैं सोता और तीसरे हैं सरौता। सरौता का काम क्या है? यहाँ तो बहुत सब जानते, सबके पास यहाँ सरौता है, सब तमाकू वाले हैं।
सरौते का काम क्या है? सरौते का काम सुपारी काटना। सरौते का काम सुपारी काटना। और कहा जो श्रोता कथा सुनने वाले हैं, जो सरौता हैं, श्रोता नहीं है, वो आते तो कथा सुनने हैं, लेकिन वो कथा की खामी क्या है वो उसको ढूंढते हैं कि हम काटें कहाँ से, हम बुराई कहाँ ढूंढें। वो कथा में आके बैठते हैं, अरे सब तो ठीक है, पंडाल थोड़ी छोटा है, अरे सब तो ठीक है, गर्मी बहुत है, अरे सब तो ठीक है, आवाज़ अच्छी नहीं है व्यास जी की, अरे सब तो ठीक है, व्यवस्थाएं अच्छी नहीं, सब तो ठीक है, प्रसाद में कुछ नहीं मिला। वो है सरौता, जो काटने आते हैं, जो सुनने नहीं आते। तो ऐसे तीन प्रकार के श्रोता हैं शास्त्रों में या विद्वानों के मुख से मैंने ऐसा सुना है, श्रोता, सोता, सरौता। अब आप कौन से वाले हो वो आप खुद सोच लेना, हमको तो पता नहीं, आप वैसे श्रोता ही दिख रहे हैं। अब सोता होगे तो अब भी पता चल जाएगा, सरौता तो यहाँ कोई नहीं, वो अलग आते हैं कभी कभी। तो ऐसे तीन प्रकार के श्रोता। अब पार्वती मैया श्रोता बन के तो बैठी हैं, कुछ देर कथा में खूब मन लगा, लेकिन जैसे ही भगवान शंकर कथा सुनाते सुनाते डूब गए तो आंखें बंद कर ली। महादेव आंखें बंद करके कथा करने लगे और पार्वती मैया सोता वाली श्रोता बन गई, मतलब सो गई, उनको नींद आ गई। और उसी गुफा में कहीं बैठ के एक तोता कथा सुन रहा था, और जब उसने देखा कि पार्वती सो गई हैं, अब हूँ हाँ कौन करेगा। हमारे यहाँ भी जब बचपन में हमारी दादी नानी कथा सुनाती हैं थी तो वो यही कहती थी कि भैया हूँ का दे जाओ, हूँ का देते जाना, पता चले कि तुम सोए नहीं हो। तो वैसे ही भगवान शंकर ने देखा, मतलब पार्वती मैया सो गई हैं, तोते ने देखा तो सोच रहा है कि हूँ का कौन देगा, तो उसको लगा कि मैं ही हूँ का दूं। उसने हूँ का देना शुरू किया, क्योंकि कथा में उसको रस आ रहा था और वो नहीं चाह रहा था कि कथा बंद हो जाए। तो हूँ हाँ करना प्रारंभ किया, कथा पूर्ण हुई, भगवान भोलेनाथ के नेत्र खुले, सामने देखा तो जगदम्बा सो चुकी थी। तब विचार आया कि जब भगवती सो गई हैं तो ये हूँ हाँ कौन कर रहा था। नेत्र चारों तरफ घुमाए तो एक तोता उड़ करके बाहर की ओर भागा है। भगवान शंकर ने तुरंत त्रिशूल को आदेश दिया है कि तोते को मारो। तोता आगे आगे, त्रिशूल पीछे पीछे। प्रातःकाल का समय है, बाबा वेद व्यास जी की पत्नी आश्रम के बाहर खड़ी होकर जमहाई ले रही थी। तोता भागा, और जाकर के इतने वेग से वेद व्यास जी की पत्नी के मुख में गया कि पता नहीं चला, पेट में चला गया जब तक उनने मुंह कर लिया बंद। और त्रिशूल ने ये सब देख लिया। अब वो सोच रहा है कि बताओ, महादेव की आज्ञा हुई है एक को मारना है, और यहाँ इनको मारता हूं तो तोता तो मरेगा पर साथ में ये भी जाएंगी, क्या किया जाए? भोलेनाथ की आज्ञा एक के लिए है। खूब सोच विचार करते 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 खड़ा रहा, इंतजार करता रहा, खूब इंतजार किया पर बाहर नहीं आया तोता। और इंतजार के लगभग 12 वर्ष बीत गए। तब भगवान महादेव ने स्वयं आकर के, जब वेदव्यास जी ने निवेदन किया है कि हमारी पत्नी के पेट में पीड़ा हो रही है, कुछ करो आप, तब भगवान महादेव पधारे हैं और उस समय कहा है कि तुम पेट से बाहर आओ, किसी भी प्रकार से मैं तुम्हें प्रताड़ित नहीं करूंगा। तब वह तोता भगवान महादेव के कहने पर पेट में से बाहर निकला। भीतर गया था एक तोते के, एक पक्षी के, एक कीरेण के रूप में, लेकिन बाहर आया है एक मनुष्य के रूप में, जिनका नाम हम आप सब जानते हैं, श्री शुकदेव जी महाराज रखा गया। ऐसे भागवत जी में शुकदेव जी के जन्म की कथा का वर्णन व्यास जी करते हैं। ऐसे शुकदेव जी का जन्म हुआ है। बोलिए शुकदेव जी महाराज की।
जय।
सुखदेव जी महाराज आए हैं और आते ही इनने भागना शुरू कर दिया।